नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को, स्वागत है आपका आज के वीडियो में। दिल्ली पुलिस की तरफ से कांस्टेबल की पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है, जिसके बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगा। पहले देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो ये जो वैकेंसी है इसके आवेदन स्टार्ट होंगे वो 1 अगस्त 2020 से होंगे और 7 नवंबर 2020 तक आप इस वैकेंसी को ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। और आगे देखते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हैं उनकी जो एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी वो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी और जो एससी एसटी और जो ऑल कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट हैं इनकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रहेगी। और आप अपनी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो भीम UPI, net banking, Visa, Mastercard, debit card, credit card, इनके माध्यम से आप इसके एग्जामिनेशन फ़ीस को जमा करा सकते हैं। आगे बात करते हैं एग्ज़ाम डेट के बारे में। तो इसके अंदर आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस से चौदह बारह दो हज़ार बीस के बीच में ले लिए जाएंगे और आपके जो एडमिट कार्ड आएंगे वो नवंबर 2020 में आ जाएंगे। आगे बात करते हैं वैकेंसी के बारे में कि ये जैसे कि मैंने आपको ये बताया, ये जो वैकेंसी है ये कांस्टेबल की पोस्ट पे निकाली गई है। अगर आप इस वैकेंसी पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने टेन प्लस टू पास कर रखी होनी चाहिए और जो मेल कैंडिडेट हैं उनके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, लाइट मोटर व्हीकल का, या तो कार का होना चाहिए या बाइक का होना चाहिए, किसी भी एक चीज़ का आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तब आप एलिजिबल रहेंगे कांस्टेबल की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। और जो लर्निंग लाइसेंस है वो एक्सेप्टेबल नहीं है, इन्होंने ये चीज़ के लिए बताया गया है। और एजुकेशन से रिलेटेड अधिक जानकारी के लिए आप इसके Official Notification को रीड कर सकते हैं। Official Notification का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आगे बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो जिस भी कैंडिडेट की उम्र 18 से 25 साल तक के बीच की है वो एलिजिबल रहेगा इस पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। और इसके अंदर एज रिलैक्सेशन दिया गया है जैसे गवर्नमेंट रूल के हिसाब से दिया जाता है। आगे बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की। जो मेल कैंडिडेट है उस पर तीन हज़ार नौ सौ दो वैकेंसीज निकाली गई है और जो फीमेल कैंडिडेट है उस पर उन्नीस सौ चौवालीस वैकेंसीज निकाली गई है। और इसके अंदर जो आपका पे स्केल रहेगा वो लेवल थ्री रहेगा, जिसके अंदर आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपकी पे स्केल रहेगा। और आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसके अंदर आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा, पहले आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसको क्वालिफाई करने के बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा और फिजिकल टेस्ट के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। पहले बात करते हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम के बारे में कि उसके अंदर आपका क्या सिलेबस रहेगा में। तो इसके अंदर आपसे चार सब्जेक्ट के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला जो सब्जेक्ट है वो जनरल नॉलेज और करंट अफेयर से रिलेटेड है, इससे आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और रीजनिंग से रिलेटेड आपसे 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। न्यूमेरिकल एबिलिटी से रिलेटेड आपसे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कंप्यूटर फंडामेंटल से रिलेटेड आपसे 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल जो आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा, जिसके अंदर आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और आपको ये जो 100 क्वेश्चन है इसको 90 मिनट के अंदर क्लियर करना होगा। आपकी जो पेपर की टाइमिंग होगी वो 90 मिनट्स की होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है कि आप कई लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इसके अंदर आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी जो कि 0.25 मार्क्स की होगी। तो आपको बहुत ही ध्यान से पेपर करना होगा।
अगर आप गलत क्वेश्चनों के आंसर पर टिक कर देंगे तो आपके नंबर डिडक्ट हो जाएंगे, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में। पहले बात करते हैं मेल कैटेगरी के बारे में, उसके बाद बात करेंगे फीमेल कैटेगरी के बारे में। जो मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं जिनकी उम्र 18 से 30 साल तक के बीच की है, उनकी 1600 मीटर की रेस होगी जो कि उनको 6 मिनट के अंदर क्लियर करनी होगी और उनकी जो लॉन्ग जंप होगी वो 14 फीट की होगी और जो हाई जंप होगी वो 3.9 फुट की होगी। और जिस भी कैंडिडेट की उम्र 30 से 40 साल तक के बीच की है, उनकी जो 1600 मीटर की रेस है उनको 7 मिनट के अंदर क्लियर करनी होगी और जो लॉन्ग और उनकी जो लॉन्ग जंप है वो 13 फीट की है और जो हाई जंप है 3.6 फीट की है। और जिस कैंडिडेट की उम्र 40 साल से ऊपर है उनको 1600 मीटर की रेस 8 मिनट के अंदर क्लियर करनी होगी और उनकी जो लॉन्ग जंप है वो है वो 12 फीट की है और जो हाई जंप है वो 3.3 फुट की है। और आपको लॉन्ग जंप और हाई जंप के अंदर तीन तीन चांस दिए जाएंगे, तो तीन तीन चांस के अंदर आपको आपकी लॉन्ग जंप और हाई जंप क्लियर करनी होगी। और आगे बात करते हैं मेल कैंडिडेट की फिजिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और एससी इन कैटेगरी के अंदर आता है उनकी जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर की होनी चाहिए और जो एसटी कैटेगरी में आता है उनकी हाइट 165 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। और जो कैंडिडेट जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी के अंदर आता है उनकी चेस्ट इक्यासी से पिचासी सेंटीमीटर की होनी चाहिए और जो एसटी कैंडिडेट के कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनकी जो चेस्ट है वो छिहत्तर से 80 सेंटीमीटर के बीच की होनी चाहिए। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं फीमेल कैंडिडेट के फिजिकल टेस्ट के बारे में। जो भी फीमेल कैंडिडेट है जिनकी उम्र 18 से 30 साल तक के बीच की है उनकी 1600 मीटर की रेस होगी जो कि उनको 8 मिनट के अंदर क्लियर करनी होगी और उनकी जो लॉन्ग जंप होगी वो 10 फीट की होगी और जो हाई जंप होगी वो 3 फुट की होगी। और, और ऐसे ही आप चेक कर सकते हो एज के हिसाब से कि आपका क्या लॉन्ग जंप रहेगी और क्या हाई जंप रहेगी। और जो फीमेल कैटेगरी है उनको भी तीन तीन चांस दिए जाएंगे, तो आपको तीन तीन चांस के अंदर आपकी जो लॉन्ग जंप है और हाई जंप है उसको क्लियर करना होगा। और आगे बात करते हैं फिजिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में फीमेल कैंडिडेट की। जो भी जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अंदर फीमेल आती है उनकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए और जो एससी एसटी कैटेगरी के अंदर आती है उनकी 155 सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। और आगे मैं आपको बताता हूँ इस वैकेंसी को अप्लाई कैसे करना है। आप दो मेथड से इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। या तो आप एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो आपको दूसरा जो मेथड है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है इसको अप्लाई करने का वैकेंसी को, तो आप वहां पे भी जाके इस वैकेंसी को ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर इस वैकेंसी से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन या डाउट है तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब्स की डिटेल टाइम टू टाइम जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.